गोरकपुर मुख्यमंत्री स्री योगी आदित नाज जी का जन्पद आप सारे लोग जानते होंगे ये जहां एक और योगी जी के छेत्र के रूप में मसूर है वहीं दूसरी तरफ इनसिफलाइटिस की बीमारी से बच्चों की मरने की खबर हर साल गोरकपुर जन्पद से आती रही है लेकिन आज जो हाथसा हुआ है जो घटना सामने आई है वो बहुत ही दर्दनाक है और हमारी विवस्था पर एक गंभीर सवालिया निसान उठा रही है हमारी बिगडी, कुरूर, विवस्था के उपर एक बड़ा प्रस्चिन लगा रही है गोरकपुर के अंदर तीस मासूम बच्चों की बी आरडी मेडिकल कॉलेज में आकसीजन की कमी के कारण मौत हो गई आप कलपना कीजे कि अस्पताल में आकसीजन जो एक मरीज की जिन्दगी के लिए बहुत एहम और जरूरी होता है इनसेफलाइटिस वार्ड में जहां पर आकसीजन की सप्लाई एक प्राइवेट फर्म के द्वारा की जा रही थी उस प्राइवेट फर्म ने आकसीजन की सप्लाई 36 गंटे पहले और 48 गंटे पहले बंद कर दी और वो सप्लाई इसलिए बंद कर दी कि 69 लाख रुपए उस कम्पनी का बकाया था यानि जो प्राइवेट फर्म बी आरडी मेडिकल कॉलेज को आकसीजन सप्लाई करती थी उस प्राइवेट फर्म का पैसा बकाया होने के कारण आकसीजन की सप्लाई बंद हो गई कहीं सेलंडर से इंतजाम करने की कोशिस की गई कुछ घंटों तक बेपरवाह रहा पूरा का पूरा प्रसासन और अस्पताल का पूरा तंत्र डाक्टर्स मरीद परिशान रहे बिलखते रहे रोते रहे मासूम बच्चों के माबाप चिलाते रहे लेकिन आक्सीजन का इंतजाम उनके बच्चों के लिए नहीं हो पाया और मौत का सिल्सिला एक के बाद एक एक के बाद एक सुरू हुआ ये सब कुछ घंटे तक नहीं चला बलकि 36 से लेकर 48 घंटे तक जिस तरह की खबरें अखबारों में आई है 48 घंटे तक ये सिल्सिला जारी रहा और इस बीच लगातार कभी सिलंडर आता था कभी आक्सीजन आता था कभी नहीं आता था कभी मिल पाता था आक्सीजन कभी नहीं मिल पाता था आप कल्पना किजिए लापरवाही की संवेदन हींता की पराकास्था है ये घटना और ये बताती है कि हमारी राजनीतिक विवस्था, हमारा स्वास्त का तंत्र वो कितना कुरूर हो चुका है कि इतना बेपरवाह और लापरवाह हो चुका है कि बच्चे मासूम बच्चे एक तरफ मरते रहे और उनके लिए आक्सीजन का इंतजाम नहीं हो पाया और इसके बाद जिस प्रकार की बयान बाजी हो रही है वो और भी दुर्भागे पूर्ण है जिले का जिलाधिकारी राजीव वो बयान देता है कि नहीं आक्सीजन की सप्लाई प्राइबिट फर्म ने बंद कर दी थी इसलिए बच्चों की मौत हुई उत्तर प्रदेश के स्वास्थ मंत्री सिद्धार्पनास सिंगी बयान देते है कि ये खबर खबर पुरी तरह से जूटी और निराधार है इसके कारणों का पता लगाया जाएगा और इसकी हाई लेवल इंक्वाइरी की जाएगी स्वास्थ मंत्री जी आपकी हाई लेवल इंक्वाइरी तो चलती रहेगी आप जाँच पे जाँच कराते रहेंगे और उस जाँच की रिपोर्ट तो कुड़ेडान में डालते रहेंगे हमें मालूम है लेकिन बावजूद इसके उन मासूम बच्चों के परिवारों को उनके बच्चे कैसे मिलेंगे आपकी ये जाँच की नोटनकी तो जारी रहेगी लेकिन उनका परिवार आज जो बिलख रहा है रो रहा है उनको उनकी आत्मा को सांती उनके परिवार को सांती कैसे मिलेगी उन बच्चों की आत्मा को सांती कैसे मिलेगी जिनको आपने अपनी बिभाग की लापरवाही के कारण मौत का सिकार बना दिया आपका जिलाधिकारी कह रहा है कि लापरवाही हुई आकसीजन की सप्लाई नहीं हुई प्राइबेट फर्म ने बंद कर दिया और आप बयान दे रहे हैं ऐसी घटना पर भी आप बयान दे रहे हैं कि ये सारे आरोग जूटे है इससे भी बढ़के बड़ा सवाल यह है साथियों कि आखिर हम इन मुद्दों पर सचेत कब होंगे इन मुद्दों के लिए संघर्स कब सुरू होगा इन मुद्दों को लेकर एक सार्थक पहल कब होगी आज इस घटना के बाद मुझे मालूम है बहुत सारे नेता वहां पहुँचकर अफसोस जताएंगे अलग-अलग पार्टियों के बड़े-बड़े बयान भी आएंगे लेकिन क्या उत्तर प्रदेश की स्वास्त की बेवस्ता बदलेगी क्या अस्पतालों की बधाली दूर होगी क्या इस प्रकार की घटना दुबारा नहीं होगी अगर इन सवालों पर हम जरा सभी सोचते हैं तो इसका उत्तर बहुत नकारात्मत मिलता है और ऐसा लगता है कि कुछ भी बदलने वाला नहीं है क्योंकि हमारे देश की राजनीत तो अभी इन मुद्दों पर रही नहीं बिजली, पानी, चिकिस्ता, सिख्छा की बात तो हम करते नहीं जाती के नाम पे, धर्न के नाम पे अलग-अलग खानों में बट कर इस देश की राजनीती चल रही है और उसी नकली नारों के आण में ये भ्रस्टाचार का खेल चलता है ये बदहाली का, ये बर्बादी का खेल चलता है मैं आम आदमी पार्टी के कारकरताओं से अपील करना चाहता हूँ कि इस मुद्दे पर पहले तक काल गोरखपूर के जितने भी वालेंटियर्स है वो हास्पिटल में मुझे मालूम है, बहुत सारे साथ ही अपने वहाँ पर पहुँचे वो काम कर रहे हैं, जो आसपास के लोग हैं वो भी वहाँ पहुँचे जो भी आपसे आर्थिक सारे रिक जैसी भी मदद आपसे दवाओं की जो भी बन सके आप वहाँ के मरीजों को मदद पहुचाने के लिए रहत पहुचाने के लिए पहले तुरंट काम कीजिए तुरंट वहाँ पर उनकी मदद करने के लिए पहुचिए और इसके बाद एक सार्थक मुहिम एक उत्तर प्रदेश की सरकार पर दबाव बनाने का पूरा प्रयास हम सारे लोग लामबंध होकर करेंगे जिससे ऐसी लापरवाई अस्पतालों में आगे से ना हो सके हमारी सरकार को योगी आदित नाज जी की सरकार को सुधारे स्वास्त विवाग को सुधारे सिधार्थ नाज सिंग्जी को मजबूर होना पड़े कि वो बयान बाजी करने के बजाए अस्पतालों के कुछ सार्थक कदम उठाएं और इसके लिए हम एक बड़ी पहल उत्तर प्रदेश में करेंगे लेकिन जो कुछ भी गोरखपुर में हुआ है वो बहुत ही शर्मनाक है वो बहुत ही जरूरते हैं बिजली, पानी, चिकित्सा, सिप्छा, सुरक्षा, सडकें, नालियां जो हमारी जिन्दगी के लिए मूल भूत जो जरूरते हैं उसके लिए सरकारों को काम करना पड़ेगा और अगर सरकारें हमारी बेपरवाह रहती हैं तो उनको काम कराने के लिए मजबूर करना पड़ेगा आज उत्तर प्रदेश अपराधों का प्रदेश बन गया है आज उत्तर प्रदेश में आए दिन बलातकार की घटनाएं सामने आ रही हैं छोटी छोटी बच्चियों के साथ बलातकार की घटनाएं हो रही हैं बलातकार के बाद उनकी हत्या कर दी जा रही है क्या फर्क आया क्या परिवर्तन आया कितनी बड़ी उम्मीद के साथ भारती जन्ता पार्टी को लोगों ने उत्तर प्रदेश में चुना था और बीजेपी का नारा था ना भ्रस्टाचार ना गुंडा राज अब की बार बीजेपी सरकार लेकिन गुंडा राज रुका क्या अब राज रुका क्या उत्तर प्रदेश में महिलाओं की सुरक्षा बढ़ गई क्या एंटी रोमियो स्कॉाट के नाम पे बड़ी नोटंकी तो की गई लेकिन आज क्या बच्चियों के साथ छेड़ खानी की घटना रुक गई नहीं घटन के साथ मिलकर उस मासूम बच्ची का गला रेत कर उसको मार देता है उस इंटर में पढ़ने वाली छात्रा को दिन दहाड़े जो अपने बहन के साथ जा रही थी उसका कतल कर देता है और उसके बाद अपने फेस्बुक पर लिखता है कि ऐसी घटनाओं के लिए उसके पिता नहीं होंगी तो इस मुल्क में बेटे पैदा नहीं होंगे तो बेटों की भी जिम्मेदारी है बेटियों की सुरक्षा महिलाओं की सुरक्षा इस देश की बेटियों की सुरक्षा प्रधान मंत्री जी ने पंद्रा अगस्त के लाल पंद्रा अगस्त पर लाल किले से भासर बेटियों को रोकते हो और बेटों को घर से बाहर जाने देते हो और तब ऐसा लगा था प्रधान मंत्री जी बेटियों की सुरक्षा को लेकर चिंतित हैं लेकिन जब उनका बजट आता है तो 15 पैसे बेटी की सुरक्षा पर बजट में झाल झाल झाल